तो हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता की शक्ति ज्ञात करने के लिए जो स्केल काम में आती है उसको अपन pH scale कहते हैं। इस pH scale के बारे में अगर देखें तो ये pH scale, इसकी जो रेंज है वो कम से कम शून्य और अधिकतम चौदह तक रहती है ना। तो इस pH range की अपन बात करते हैं, pH range क्या है, कहाँ तक रहती है। तो नेक्स्ट बात आती है pH scale की परास। pH scale की परास, इसकी रेंज कहाँ तक रहती है, इसकी परास कहाँ तक रहती है, उसके रेस्पेक्ट में पर बात करें तो pH scale की परास कहाँ से कहाँ तक होती है। तो pH scale की परास को अगर देखें तो इसकी जो परास है वो जीरो से चौदह तक होती है। pH scale की परास, हम्म, इसकी परास, इसकी परास जीरो से चौदह तक होती है। pH scale की परास जीरो से चौदह तक होती है। एक तो इसकी परास जीरो से चौदह तक होती है। सेकंड पॉइंट कहता है कि इस pH scale, पहले मैं डायग्राम बता देता हूं ताकि आप लोगों को इसमें दिक्कत नहीं रहे, है ना, कोई किसी टाइप की दिक्कत नहीं रहे। तो pH scale और इस pH scale को अपन देखें तो इस pH scale के अंदर देखते हैं हम्म, हम्म, पहले अपन स्केल खींच लेते हैं। ये नॉर्मल एक ऐसी कागज़ की पट्टी होती है और इस कागज़ की पट्टी के बीच में से एक रेखा ऐसे भी खींची जाती है और इस रेखा के अंदर देखेंगे तो नॉर्मल इसमें कलर दिखाया जाता है। एक तरफ अलग कलर है, दूसरी तरफ अलग कलर होता है। इस हिसाब से कलर भी दिखाते हैं और कलर भी थोड़ा सा हल्का ऐसा कलर दिखाते हैं। तो मैं यहाँ से इस कलर को भर भी लेता हूँ इसके अंदर कलर।
तो ये एक pH scale आकर के तैयार हो जाती है। नॉर्मल इसी तरह की कागज़ की पट्टी रहती है जिसको अपन पीएच के नाम से देखते हैं। इसका जो मिड पॉइंट रहता है, बिल्कुल सेंटर जो पॉइंट रहता है, इस सेंटर पॉइंट को अपन यहाँ से लोकेट करते हैं। तो ये जो सेंटर पॉइंट है बिल्कुल इसका, यहाँ पे इसकी पीएच जो वैल्यू है टोटल, वो पीएच वैल्यू यहाँ पे रहती है सात। ये पीएच वैल्यू सात रहती है। इसकी कम से कम जो वैल्यू है वो जीरो रहती है और अधिकतम जो वैल्यू है वो चौदह तक जाती है। तो जीरो, सात और चौदह ये इसकी रेंज रहती है। जहां पे इसकी पीएच वैल्यू सात है तो यहाँ पे इसकी प्रकृति उदासीन होती है, उदासीन प्रकृति है। जहां पे पीएच चौदह है तो वहां पर प्रबल क्षार प्रकृति रहती है और जहां पे पीएच जीरो है वहां पे प्रबल अम्लीय प्रकृति होती है, प्रबल अम्लीय प्रकृति होती है। बीच में उदासीन है, उधर की तरफ प्रबल क्षार होता है। जैसे जैसे अपन सात से जीरो की तरफ आएंगे तो यहाँ सात से जीरो की तरफ आने पर अम्लीयता बढ़ती है, है ना। और जीरो यहाँ सात से चौदह की तरफ जाओगे तो इसमें क्षारीयता बढ़ती है। अब एक प्रश्न यहीं से पूछा जाता है कि एक पीएच वैल्यू है, एक पीएच वैल्यू है छः और एक पीएच वैल्यू है चार, तो चार जो पीएच वैल्यू है वो ज़्यादा अम्लीय होगा और पीएच जो छः है वो कम अम्लीय होगा। उसी टाइप में अगर एक पीएच वैल्यू नौ है, आठ है और एक पीएच वैल्यू ग्यारह है तो दोनों के अंदर आठ जो पीएच है वो कम क्षारीय होगा और ग्यारह जिसकी पीएच है वो ज़्यादा क्षारीय होगा। ये प्रश्न भी आता है। एक प्रश्न आता है कि एक पीएच वैल्यू आठ है तो ये क्षार है तो क्या इसमें अम्लीय गुण नहीं है? यस, इसमें क्षारीय गुण ज़्यादा है, अम्लीय गुण इसमें कम है। जिसमें पीएच चार है तो इसमें अम्लीय गुण ज़्यादा है, क्षारीय गुण इसमें कम है। हाँ तो ये सारे इसके रेस्पेक्ट में आंकड़े भी पूछे जाते हैं, तो इन चीज़ों को भी आप माइंड में रखोगे। ये नॉर्मल एक स्केल है, इस स्केल की जो रेंज है परास है वो जीरो से चौदह तक होती है और इसमें अम्ल और क्षार की सांद्रताओं को मापा जाता है। इधर की तरफ ये पूरा का पूरा अम्ल रहता है, अम्ल का मतलब इसमें H plus चलता है। इधर की तरफ पूरा का पूरा क्षार चलता है, क्षार जिसमें OH माइनस की सांद्रता चलती है। अब देखो उधर की तरफ क्षार है तो उधर क्षार की जो स्केल है धीरे धीरे बड़ी हो रही है, यहाँ चौदह तक चली गई है, तो यहाँ स्केल घट रही है। मान लो यहाँ पे अपन देखें, यहाँ पे अगर पीएच तीन है तो तीन है तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें क्षार भी नहीं है। देखो क्षार है इसमें, अभी तक इसमें पट्टी पड़ी है। तो जहां पे पीएच H plus की होती है तो वहां पे OH माइनस भी साथ साथ में होती है। इधर की तरफ जाओगे तो अम्ल की पट्टी बढ़ रही है, तो अम्ल यहाँ पे बढ़ेगा तो क्षार भी है, लेकिन क्षार अंदर बहुत कमजोर होता है। इधर की तरफ क्षार बढ़ता है, उधर की तरफ अम्ल बढ़ता है। जहां पे पीएच जीरो होती है वहां पे प्रबल अम्ल होता है, और जहां पे पीएच चौदह होती है वहां पे प्रबल क्षार होता है। तो ये जो स्केल है इसको अपन pH scale के नाम से जानते हैं। और H plus और OH माइनस की सांद्रता के साथ पीएच में क्या-क्या भिन्नताएं रहती है उसको दिखाने के लिए ये नॉर्मल pH scale बनाई जाती है ना। और pH scale जो है इसके अंदर जीरो मान है तो वहां पे प्रबल अम्ल होता है, पीएच मान जहां पे चौदह है वहां पे प्रबल क्षार होता है, और जहां पे पीएच मान सात है तो उस विलयन का जो पीएच मान सात है तो वो हमेशा उदासीन विलयन होता है, और इसकी मान सात से चौदह के बीच में क्षारीय होता है, जीरो से सात के बीच में अम्लीय होता है, है ना, ये होता है। और विलयन में OH माइनस या H plus ion इनकी सांद्रता में कैसे परिवर्तन होता है उसको दिखाता है। और ये पीएच को ज्ञात करने के लिए आजकल कुछ यूनिवर्सल इंडिकेटर के रूप में आ, कुछ पेपर है उनको भी लेकर के इसको ज्ञात किया जाता है। तो ये पूरी pH scale रहती है। तो इस pH scale के बारे में भी अपन कुछ पॉइंट नोट करते हैं। pH scale में फर्स्ट पॉइंट नोट किया था कि इसकी जो परास है वो जीरो से चौदह के बीच में रहती है। सेकंड पॉइंट कहता है कि पीएच सात पर प्रकृति उदासीन होती है। पीएच सात पर प्रकृति उदासीन होती है। सेकंड पॉइंट है पीएच जीरो से सात तक अम्लीय प्रकृति होती है। जीरो से सात तक अम्लीय प्रकृति होती है। अगला पॉइंट कहता है कि पीएच सात से चौदह तक क्षारीय प्रकृति होती है, क्षारीय प्रकृति होती है। तो ये प्रकृतियां इसके साथ में वेरी करती है, प्रकृतियां इसमें चेंज भी होती है। अगला पॉइंट इसमें कहता है कि जो पीएच है उसको भी कुछ आप लोग याद रखोगे कौन-कौन सी पीएच किस किस में दिखाई जाती है। तो पीएच जो है उसको दिखाने के लिए मेरे पास में एक पहले से टेबल है, इसको आप देखो तो इसमें कुछ पीएच मान दिए भी गए हैं ना। जैसे यहाँ पे देखोगे तो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला है NaOH और इस NaOH sodium hydroxide का पीएच मान हमेशा चौदह रहता है, हाँ, लगभग चौदह रहता है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका पीएच मान चौदह रहता है। यहाँ पे जो पीएच मान दस है, ये पीएच मान दस रहता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, जिसका फॉर्मूला है MgOH whole twice. इसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं। इसकी पीएच मान चौदह रहती है। तो ये पीएच मान चौदह है जिसको अपन मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं, milk of magnesia, milk of magnesia के नाम से जानते हैं। ये जो पीएच मान जहां पे सात है, तो सात पीएच मान जहां पे होती है वो हमेशा शुद्ध जल होता है, है ना, शुद्ध जल। इस शुद्ध जल इसकी पीएच मान हमेशा सात रहती है। और एक चीज याद रखोगे, रक्त का जो पीएच मान है वो सात पॉइंट चार होता है। रक्त का पीएच मान कितना होता है? सात पॉइंट चार होता है। नींबू का पीएच मान देखोगे तो नींबू का पीएच मान जो इसका चलता है वो एक और दो के लगभग बीच में चलता है। तो नींबू का जो पीएच मान होता है वो नींबू का पीएच मान थोड़ा सा वेरी करता है, जीरो है, जीरो एक है, तो ऐसे करके चलता है, है ना। तो नींबू का जो पीएच मान है वो नींबू का पीएच मान थोड़ा सा वन पॉइंट वन से टू पॉइंट टू इन दोनों के बीच में चलता है। जठर रस का जो पीएच मान है वो भी चलता है। तो नींबू का पीएच मान ये थोड़ा सा ऐसे हो गया, ये नींबू का पीएच मान लगभग यहीं पे आता है, तो टू पॉइंट टू होता है। नींबू का पीएच मान टू पॉइंट टू रहता है। जठर रस, जठर रस जिसको अपन कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और इसका पीएच मान वन पॉइंट टू होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड वन पॉइंट टू है। नींबू का पीएच मान, पीएच मान दो पॉइंट दो है। शुद्ध जल का पीएच मान सात है और रक्त का पीएच मान सात पॉइंट चार होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, इस मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान दस रहता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दस है। सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, उसका पीएच मान रहता है 10 नहीं है 14, है ना। सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान 14 रहता है, ये पीएच मान 14। तो इस हिसाब से कुछ पीएच मान है और ये pH scale है जिस पे अलग-अलग कलर कोडिंग है और इससे इसको दर्शाया जाता है, इसको दिखाया जाता है। तो ये pH scale रहती है जिसमें रंग के माध्यम से अपन इसको दिखाते हैं और ये H plus और OH माइनस को दिखाते हैं। इसी।